आज का राशिफल मेश राशी असंतुलित खानपान के कारण मुह में छाले और गैस की समस्या हो सकती है परिश्रम का सार्थक परिणाव नहीं मिलेगा प्रेम संबंधों में तनाव कुद्पन हो सकता है आज किसी से उधार लेने से बचें व्रिशब राशी आपके व्यावसा एक संपर बढ़ेंगे ओफिस में बॉस आपसे काफी खुश रहने वाले हैं दिन्चर्या में नई आदतों को शामिल ना करे छोटी-छोटी गलतियों को नजर अंदाज ना करे जीवन साथी से वैचारिक मतभेद दूर होंगे मिथुन राशी परिवार का साथ और सहयोग प्राप्थ होगा यवसाय में बहतरीन ओर्डर मिल सकते हैं यदि घर से बाहर जा रही हैं तो अतिरिक्त धन लेकर निकले ओफिस में आपकी सभी रुकावते दूर हो जाएंगी करक राशी सभी कार्य आपके अनुसार ही होते प्रतीत होंगे आपको मेहंद ज्यादा करनी पड़ेगी लेकिन इससे मिलने वाला सकारात्मक परिणाम आपको मानसिक संतोष प्रदान करेगा सिंग राशी कारोबार में विस्तार को लेकर तुरंद बड़ा धन खर्च ना करे ओफिस में आपको अतिरिक काम करना पर सकता है जिन विश्यों के बारे में आपके पास परियाप्त ज्यान नहीं है उसको लेकर कोई दावा ना करे कन्या राशी वैवाहिक जीवन में कुछ अशान्ती रहेगी बजट को ध्यान रखकर ही काम करे विद्यार्थी पढ़ाई को लेकर परेशान रहेंगे मास पेशियों में खिचाव और दर्द की समस्या हो सकती है तुला राशी आर्थिक मामनों को लेकर थोड़ी ज्यादा समझदारी दिखाने की आवशकता है महत्वपूर्ण कार्यों को लेकर लापरवाही ना करें ऐसे लोगों से मिलना पड़ सकता है जिनसे आप बिलकुल मिलना नहीं चाह रहे थे विष्चिक राशी आप एक साथ कई कार्यों को साधने की कोशिश करेंगे शरीर स्वस्थ और मन काफी प्रसन्न रहने वाला है चतुराई और विवेक से काम लेंगे विवाहितों के लिए दिन बहुत ही अच्छा है धनों राशी आपको अत्यधिक मेहन करने की आवशकता है आखों में कुछ समस्या हो सकती है सरकारी नियुमों का कडाई से पालन करें किसी बात को लेकर बहस की स्थिती बन सकती है मकर राशी कारोबारी यात्रा होने के योग बन रही है नई योजनाओं पर धन निवेश कर सकते है राजनीती से जुड़े लोगों के लिए दिन शुब नहीं है प्रेम विवाह के मार्ग में आ रही बढ़ा दूर होगी कुम्भ राशी आवश्यक कार्यों को सुबह शीग्राती शीग्रप पूर्ण कर ले सभी कार्यों को शांती पूर्ण तरीके से पूरा करने का प्रयास करे कारोबार में आपको अचानक कुछ फैसले लेने पड़ सकते हैं मीन राशी अती आत्म विश्वास के कारण लोगों के निशाने में आ सकते हैं धर्म कर्म के प्रती आपकी रूची कम हो सकती है नजदी की मित्रों के साथ अपने संबंध मधुर रखे अपनी कमियों को दूर करने का प्रयास करे